Hello everyone, welcome back to Vani classes. इस वीडियो में मैं आपके साथ माइक्रो टीचिंग की skill skill of blackboard writing का एक Lesson Plan आपके साथ शेयर करूंगी। इससे पहले मैं आपके साथ skill of reinforcement and skill of explaining के लेसन प्लान्स शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उनको चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हो। तो अभी हम skill of blackboard writing का एक Lesson Plan देखेंगे। बट जब भी हम किसी भी स्किल का Lesson Plan बनाते हैं तो हर स्किल के कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जिनके बारे में आपको पता हो कि आपको उन कंपोनेंट्स का यूज़ कहाँ पर करना है। तो अभी हम skill of blackboard writing के कंपोनेंट्स देखेंगे। तो इस स्किल के चार कंपोनेंट्स होते हैं। जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो है distinctness, second is spacing, third is illustration and diagram and fourth one is focusing. जो फर्स्ट कंपोनेंट है डिस्टिंक्टनेस, उसका मतलब ये हुआ कि आप जो भी ब्लैक बोर्ड पर लिखोगे वो हर अल्फ़ाबेट बिल्कुल क्लियर हो और डिस्टिंक्ट हो, यानी कि बच्चे को बिल्कुल वो क्लियर दिखे, प्रॉपर दिखे। एंड सेकंड इज स्पेसिंग, यानी कि आप जब भी कोई भी दो अल्फ़ाबेट या दो लेटर लिखते हो उनके बीच में प्रॉपर स्पेस हो। वो ये नहीं कि किसी लेटर में ज़्यादा स्पेस रह गया, किसी में कम रह गया दो लेटर्स के बीच, तो उस तरह से नहीं करना है, स्पेस बिल्कुल इक्वल हो। And third one is illustration और डायग्राम, यानी कि आप जब भी ब्लैक बोर्ड का यूज़ करते हो तो उसमें आप कोई भी डायग्राम ड्रॉ करते हो वहाँ पर इस कंपोनेंट का यूज़ होता है। And fourth one is focusing, यानी कि जो भी आप ब्लैक बोर्ड पर लिखोगे, जो भी आप लेटर अल्फ़ाबेट अपने टॉपिक के लेटर लिखोगे उसको आपको अंडरलाइन करना है, यानी कि बच्चे का उस पर फोकस जाए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा उस पर फोकस जाए जब आप उसको अंडरलाइन करोगे। तो ये होते हैं चार कंपोनेंट्स। अब हम इसका Lesson Plan देखेंगे कि हमें इन कंपोनेंट्स को Lesson Plan में किस तरह से यूज़ करना है। तो चलिए देखते हैं Lesson Plan. तो यहाँ से हम अपना Lesson Plan शुरू करेंगे। सबसे ऊपर आपको लिखना होता है पाठ योजना यानी कि Lesson Plan. तो ये जो जिस टॉपिक पे मेरा Lesson Plan है उस टॉपिक का नाम है पुष्प। ये विज्ञान का Lesson Plan है सिक्स क्लास का। तो इस तरह से आपको अपना नाम लिखना होता है, छात्राध्यापिका का नाम, अनुक्रमांक, जो आपका रोल नंबर है, जिस क्लास का आप Lesson Plan बना रहे हो उस कक्षा का, यहाँ पर छठी कक्षा है, विषय आप किस सब्जेक्ट का Lesson Plan बना रहे हो विज्ञान का, उप विषय जो आपका सब टॉपिक है वो है पुष्प, समय अवधि जो माइक्रो टीचिंग का Lesson Plan होता है उसकी टाइम लिमिट होती है फाइव टू सेवन मिनट्स। तो जिस दिनांक को आप Lesson Plan डिलीवर कर रहे हो वो, और आपके पर्यवेक्षिका जो आपके मेंटोर हैं उनका नाम, वो आप यहाँ पर लिखोगे। अब उद्देश्य ये है हमारा कि श्यामपट्ट लेखन कौशल यानी कि Blackboard Writing में निपुणता हासिल करना, तो उसको हम यहाँ पर लिखेंगे। तो अभी हम प्रस्तुतिकरण से यानी कि प्रेजेंटेशन से अपना Lesson Plan शुरू करते हैं। हमें फाइव कॉलम बनाने होते हैं। जो फर्स्ट कॉलम होता है वो होता है विषय वस्तु, सेकंड इज छात्राध्यापिका कार्यकलाप, जो आप टीचर हैं आपका जो भी एक्टिविटी होगी वो इस कॉलम में आएगी। नेक्स्ट में छात्र कार्यकलाप, नेक्स्ट में श्यामपट्ट लेखन, जो भी आप ब्लैक बोर्ड पर लिखोगे वो इस कॉलम में आएगा। एंड घटक यानी कि कंपोनेंट्स, जिन कंपोनेंट्स के बारे में अभी मैंने आपसे बात की, जो फोर कंपोनेंट्स हैं उनको हम यहाँ पर लिखेंगे जब हम उनका यूज़ करेंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं। यानी कि नमस्कार विद्यार्थियों, जब टीचर एंटर होती है क्लास में तो वो इस तरह से बोलती है, तो छात्र कार्यकलाप स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स करते हैं कि नमस्कार अध्यापिका जी। फिर टीचर शुरू करती है कि छात्रों, आपने घर के आसपास, विद्यालय के रास्ते में एवं बाग बगीचे में अनेक प्रकार के पौधे देखे होंगे। आपने यह भी देखा होगा कि पौधों के विभिन्न भाग होते हैं, जैसे जड़, तना, पत्तियां, पुष्प एवं फल, जिनमें से पुष्प भी पौधे का भाग है, जिसका उपयोग हम मंदिरों में पूजा अथवा सजावट के लिए करते हैं। तो बच्चों, आज हमारे पढ़ने का विषय है पुष्प। तो टीचर ने इंट्रो दी और फिर उस टॉपिक पे टीचर लेकर आई कि आज हमारे पढ़ने का विषय पुष्प है। तो टीचर अपने उस टॉपिक का नाम ब्लैक बोर्ड पर लिखेंगी कि छात्राध्यापिका श्यामपट्ट पर लिखते हुए। तो टीचर ने श्यामपट्ट पर लिखा कि पुष्प, जो आज हमारा पढ़ने का विषय है। तो इसमें जिन कंपोनेंट्स का यूज़ हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अंडरलाइन किया है हमने जो हमारे टॉपिक का नाम है, तो ये हुआ फोकसिंग एंड डिस्टिंक्टनेस, कि जो हर शब्द है वो बिल्कुल अलग-अलग है और बिल्कुल क्लियर पढ़ा जा रहा है बच्चों को। तो आगे पढ़ेंगे छात्रों, पुष्प जनन संरचना है जो पौधों में पाए जाते हैं। पुष्प के मुख्यतः चार भाग होते हैं, बाह्य दल, दल अथवा पंखुड़ी, पुंकेसर एंड स्त्रीकेसर। तो अब टीचर ने क्वेश्चन पूछा कि काजल, आप बताइए पुष्प के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं? तो काजल ने आंसर दिया कि बाह्य दल, दल, पुंकेसर एंड स्त्रीकेसर। तो छात्राध्यापिका छात्रा का उत्तर श्यामपट्ट पर लिखते हुए, जो स्टूडेंट ने आंसर दिया टीचर ने उसको श्यामपट्ट पर लिखा, क्योंकि हमारा ये स्किल ही यही है कि Blackboard Writing में हमें निपुण होना है, तो हम बार-बार इस कंपोनेंट का यूज़ करेंगे। तो टीचर स्टूडेंट के आंसर को ब्लैक बोर्ड पर लिखती हैं, जो भी उसने बताया उसको लिख दिया। अब यहाँ पे हमने यूज़ किया डिस्टिंक्टनेस एंड स्पेसिंग। स्पेसिंग इसलिए क्योंकि जो भी हमारे शब्द हैं उनके बीच में हमें प्रॉपर स्पेस देना है और डिस्टिंक्टनेस की वो हर शब्द अच्छे से दिखें। छात्राध्यापिका श्यामपट्ट पर पुष्प का चित्र बनाते हुए तथा मौखिक रूप से समझाते हुए। अब टीचर ने श्यामपट्ट पर पुष्प का चित्र बताया और उसने उन सभी भागों को अंकित किया जो पुष्प के भाग हैं, जिस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पे इस कंपोनेंट का यूज हुआ है कि इलस्ट्रेशन ऑफ डायग्राम, कि यहाँ पे हमने डायग्राम बनाया है उसको इलस्ट्रेट किया है, टीचर समझाएगी भी, तो ये इलस्ट्रेशन होगी। डिस्टिंक्टनेस की बिल्कुल क्लियर है। स्पेसिंग इसलिए कि वहाँ पे स्पेस है हर लेटर के बीच में। अब आगे पढ़ेंगे छात्रों, पुंकेसर पुष्प का नर जनन अंग होता है। इसके दो मुख्य भाग हैं, परागकोश और तंतु। परागकोश में परागकण उपस्थित होते हैं जो अंकुरित होकर नर युग्मक उत्पन्न करते हैं।
तो अब टीचर ने पढ़ा दिया। टीचर ने क्वेश्चन पूछा कि नेहा आप बताइए पुंकेसर के मुख्य भाग कौन-कौन से हैं? तो नेहा ने आंसर दिया कि परागकोश तथा तंतु। अब छात्राध्यापिका छात्रा के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिखते हुए छात्राध्यापिका ने बच्चे के आंसर को फिर से श्यामपट्ट पर लिखा, परागकोश तथा तंतु, यहाँ पे फिर से अंडरलाइन किया है तो ये फोकसिंग होगी, दूर दूर लिखा है तो स्पेसिंग होगी। तो उसने रिइंफोर्स किया बच्चे को कि शाबाश बैठ जाइए। अब छात्राध्यापिका पुंकेसर का चित्र बनाते हुए तथा मौखिक रूप से समझाते हुए फिर से चित्र बनाया है तो इलस्ट्रेशन डायग्राम हो गया, डिस्टिंक्टनेस हो गई, क्लियर दिख रहा है तो यहाँ पे परागकोश तंतु का चित्र बनाया है उन्होंने। तो छात्रों, स्त्री केसर पुष्प का मादा जनन अंग है। यह फूल का सबसे अंदर वाला भाग होता है। स्त्री केसर के तीन मुख्य भाग होते हैं, वो भाग होते हैं वर्तिकाग्र, वर्तिका एवं अंडाशय। तो टीचर ने क्वेश्चन पूछा, कविता आप बताइए स्त्री केसर के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं? तो कविता ने आंसर दिया कि वर्तिकाग्र, वर्तिका व अंडाशय। तो टीचर ने उनको रीइंफोर्स किया कि शाबाश बैठ जाइए। अब छात्राध्यापिका श्यामपट्ट पर स्त्री केसर का चित्र बनाते हुए तथा मौखिक रूप से समझाते हुए, अब टीचर ने स्त्री केसर का चित्र बनाया और उनको मौखिक रूप से भी समझाया। तो ये इलस्ट्रेशन और डायग्राम दोनों हो गए, साथ में डिस्टिंक्टनेस एंड फोकसिंग क्योंकि अंडरलाइन किया है। अब टीचर अपने लेसन को कंक्लूड करेंगे कि छात्रों, अंडाशय में बीजांड उपस्थित होते हैं। निषेचन के बाद अंडाशय फल में तथा बीजांड बीजों में विकसित होते हैं। अतः बच्चों, आज हमने पुष्प के विभिन्न अंगों के बारे में जाना, जिनमें से पुंकेसर नर जनन अंग है तथा स्त्री केसर मादा जनन अंग है। तो यहाँ पर हमारा लेसन कंप्लीट होता है। अब हम इसका ऑब्जर्वेशन टेबल बनाएंगे और एंड में मैं आपके साथ इसका एक मिनिएचर शेयर करूंगी, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। तो ये है हमारा ऑब्जर्वेशन टेबल जिसमें हमने फोर कंपोनेंट्स लिखे हैं जो थे distinctness, spacing, illustration, diagram and focusing. तो इन सभी के नाम हमने लिख दी है और फिर हमें पूरे Lesson Plan में काउंट करनी है कि हमने कितने बार इन कंपोनेंट्स का यूज़ किया है और फिर इनको टोटल करके टैलीज एंड टोटल वाले कॉलम में लिख देना है। तो इस तरह से हमने लिख दिया है एंड फिर टीचर कमेंट करेगा कि आपका Lesson Plan किस तरह का था, वो इनइफेक्टिव था, पार्शियली इफेक्टिव था या फिर इफेक्टिव था, एंड आपको क्या रिकमेंड किया गया है कि रीटीच करो, रीप्लान करो, ड्रिल करो या फिर आपका Lesson Plan अप्रूव है, ये आपके टीचर करेंगे चेक इसको। अब मैं आपके साथ मिनिएचर डिस्कस करूंगी कि मैंने किस तरह से मिनिएचर बनाया है। तो ये मैंने मिनिएचर बनाया है इस Lesson Plan का, पुष्प का। तो सबसे पहले पुष्प का डायग्राम बनाया है, उसके जो भी पार्ट्स हैं उनको बताया है कि इसके कौन-कौन से पार्ट्स हैं, और फिर जिस तरह से मैंने अपने पूरे Lesson Plan में बताया है कि पुंकेसर में क्या-क्या भाग होते हैं, पुंकेसर के और स्त्री केसर के क्या-क्या भाग होते हैं, तो इस तरह से मैंने इनको दिखाया है। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको किसी भी स्किल का कोई भी Lesson Plan चाहिए या फिर सिमुलेटेड टीचिंग के Lesson Plan चाहिए, ब्लॉक टीचिंग के Lesson Plan चाहिए, तो प्लीज़ डू कमेंट, मैं आपके लिए अवश्य ही वो वीडियो लेकर आऊँगी। तो stay tuned and one more thing, please subscribe the channel for more updates. Bye bye.